भगवत गीता में श्री क्रिश्म ने कहा है कि कर्मों का फल हमें उसी तरह धूंध लेता है, जिस तरह एक पज़ड़ा हजारों गायों के बिच अपनी मां को धूंध लेता है। कर्म फाल इंसान वो भोगना ही पड़ता है हमारे किये गई कर्म हमें धूंधी लेते हैं फिर चाहे वो कर्म अच्छे हो या बुरे हो लेकिन हम लोग इस बात को ज्यादा गंभीरता से नहीं लेते और हमें लगता है कि कर्म पाल जैसा कुछ नहीं होता हम अक्सर उन लोगों के बारे में बात करते हैं जो दुसरों के साथ बुरा करते हैं लेकिन फिर भी कोई उनका कुछ नहीं कर पाता यहीं सोचकर हम से ज्यादा तरलोग बुरे काम करने लग जाते हैं हम सब ये भूर जाते हैं कि कर्मों का हिसाब कभी भी तुरंद नहीं होता किसी के साथ बुर करने वाला भले ही आज सुखी हो लेकिन कभी ना कभी उसे उसके कर्मों का फल भोगना ही पड़ेगा बहुत समय पहले की बात है शहर से दूर गाउं में एक दुकांदार था जो अपने ही गाउं से एक व्यक्ती से रोजाना एक किलोग्राम मक्खन खरीदा करता था वह दुकांदार कई सालों से उस व्यक्ती से मक्खन की खरीदारी कर रहा था एक दिन उस दुकांदार ने सोचा कि मैं रोज इस व्यक्ती से मक्खन खरीदता हूं लेकिन बहुत समय से मैंने इसके मक्खन का वजन तॉल कर नहीं देखा कल तॉल कर देखूंगा कि ये मखषन एक किलो ग्राम से कम तो नहीं देता अगले दिन जब वह व्यक्ति मखषन दे कर गया तब वह दुकानदार ने मखषन का वजन किया तो देखा मखषन सिर्फ 900 ग्राम है उस दुकानदार को काफी गुस्सा आ गया वह दुकानदार गुस्से में गाव के पंचायत के पास गया और उसने उस व्यक्ति की शिकायत कर दी गाव की पंचायत बैठी और उस व्यक्ति को बताया गया कि तुम पर इस दुकानदार ने धोखा देने का आरोप लगाया है तुम इस दुकानदार को देने वाले मक्खन में हेरा फेरी करते हो और हर बार तुम इसे एक किलो ग्राम मक्खन की जगह सिर्फ 900 ग्राम देते हो, क्या तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना है वह व्यक्ती बोला सरपंच जी मैं तो एक गरीम आदमी मूँ मेरे पास वजन तॉलने के लिए सही माप नहीं है मैं रोज इस दुकानदार से अपने लिए एक किलो गेहूं खरीदता हूं और अगले दिन उसी गेहूं को तराजू के एक तरफ रखकर इस दुकानकार के लिए मक्ठन तॉलता हूं अब आपको जो भी पूछना है इस दुकानदार से पूछिए पंचायत में बैथे सभी लोगों को पूरी सच्चाई समझ आ गई और उन्होंने उस दुकानदार को गाउं से बाहर करवा दिया ये चोटी सी कहानी हमें ये बात सिखाती है कि जैसे कर्म हम करेंगे उसका रिजल्ट भी हमें वैसा ही मिलेंगे हमारी चालाकी ही हमारा नुकसान कर देती है जिसे दुकानदार को अपने ही चालाकी से नुकसान जेलना पड़ा उसी तरह हमें भी अपने कर्मों की वजह से कभी ना कभी नुकसान जेलना ही पड़ता है दुसरों के साथ हमें बुरा करके हमें एक दो या दस बार बच सकते हैं लेकिन एक ना एक दिन उसका परिनाम हमें भुगतना ही पड़ता है हम अपने कर्मों के फल से नहीं भाग सकते हैं बुरे करने वाले के साथ बुरा ही होता है फिर चाहे वह आज हो या आने वाले एक साल बात हो उसी तरह आच्छा करने वालों के साथ अच्छा ही होता है कई बार हमें ये लगता है कि दुसरों के साथ गलत करके हम बच जाएंगे लेकिन उपर वाला हर किसी के कर्मों को देखता है और उनका हिसाब रखता भी है और जरूरत पढ़ने पर हिसाब बराबर भी कर देता है इसलिए कभी भी गलत ना करो और ना ही कब ये सोचों की उटे सीधे काम करके हम बच जाएंगे जिन्दगी को बहतर तरीके से जियो, इमानदार बनो ज्यादा कमाने या फिर सिर्फ अपना ही फाइदा देखने के चक्तर में किसी के साथ गलत कभी ना करो हमेशा याद रखो जो जैसा करेगा वह वैसे भरेगा